Hey hello everyone, I welcome you to ArchGenesis. आज का टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है, मतलब जो हम लोग आईआईटी, जेईई या फिर NATA के प्रिपरेशन के बारे में बात नहीं करेंगे जो हम नॉर्मली करते हैं इस पूरे चैनल पर। आज का टॉपिक है Photography से रिलेटेड। एक्चुअली कुछ बच्चों ने मुझे रिक्वेस्ट की, जो मैं क्लास लेता हूँ, कि they want to learn from photography और समथिंग, उनको बेसिक कॉन्सेप्ट चाहिए। तो जो आज की वीडियो है बेसिक Photography के ऊपर है। तो अगर आप Photography ट्राई करना चाहते हैं, आपके पास एक नॉर्मल कैमरा है, मोबाइल कैमरा है या फिर डीएसएलआर है या नॉर्मली पॉइंट एंड शूट कैमराज हैं, तो ये लेक्चर आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। लेकिन अगर आपको सिर्फ आईआईटी या फिर NATA से रिलेटेड पढ़ना है तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कुछ ऐसे हम डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है, तो आप उस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बाकी आ, हमारे architecture courses NATA IIT के लिए डेडिकेटली कोर्सेज available हैं। अगर आप अवेल करना चाहते हैं तो आप वेबसाइट पर जाके अवेल करा सकते हैं, कर सकते हैं, या फिर आप हमें info.archgenesis.com पर जाकर मेल भी कर सकते हैं। आपको मैं लिंक शेयर कर दूंगा पूरे कोर्स के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट कि Photography होता क्या है। देखो, इन स्टार्टिंग सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो पढ़ने वाले हैं उसका मतलब क्या है। Photography है ना, फोटो का मत, फोटो, Photography बना है फोटोन से एंड प्लस ग्राफी आया है ग्राफिन से। लैटिन वर्ड है। फोटोन का मतलब होता है लाइट और ग्राफिन का मतलब होता है टू राइट, कि आप लाइट को किस तरह से लिखते हैं, that's called the photography. So photography is nothing just a art of writing of light. जो आपको लाइट आती है उसको कैसे रिफ्लेक्ट करा कर, कुछ भी कर कर आप एक कैनवस के ऊपर कैसे उसको पोर्ट्रे करते हैं, या आपके पास जो एक इमेज होती है उसको कैसे प्रोसेस करते हैं, दैट्स कॉल्ड द Photography. तो एक क्वेश्चन ये हो सकता है कि क्या लाइट ना हो तो तभी Photography हो सकती है? अगर आप फोटो हटा देंगे तो ग्राफी आ ही नहीं सकती है ना, फोटो हटा दिया आपने। So the light has to be there. अगर कहीं पर भी लाइट नहीं होती है, फॉर एग्जांपल अगर आप बिल्कुल क्लोज रूम के अंदर जाते हैं, Photography ट्राई करेंगे तो कुछ नहीं आएगा। क्यों? वहाँ पर लाइट ही नहीं है। हाँ, कुछ तरीके हैं, उसके बारे में हम अलग से बात करेंगे कि कैसे फोटो क्लिक की जा सकती है if there is a issue regarding the light. तो लाइट कम है तो उसकी Photography कैसे होती है, बट एज ऑफ नाउ अब हम इसको स्किप कर सकते हैं। तो जो आज की वीडियो है बहुत बेसिक है, बहुत इंट्रोडक्टरी टाइप की होगी। तो देखते हैं Photography के अंदर। देखो, स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से, how we click the photograph. और अगर हम बात करें, this is our eye, this is our eye, और I should make it like this.
नॉर्मली क्या होता है कि यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट होता है तो इस ऑब्जेक्ट की कोई सन रेज आती हैं, सन रेज यहाँ पर पड़ती हैं इस बॉडी के ऊपर और रिफ्लेक्ट कर कर हमारी बॉडी पर, हमारी जो बॉडी, जो हमारी आईज होती है उसका लेंस के ऊपर करती है, यहाँ पर जाती है। उसके बाद जो लेंस होता है ये ऑटोमेटिकली उसको अपने आप ही रेटिना पर भेज देता है। और जो हमारा रेटिना होता है दिस पार्ट, यहाँ पर जो सेंसर लगे होते हैं और ये हमारे माइंड को सिग्नल भेजते हैं कि सामने जो ऑब्जेक्ट है किस तरह का है। दैट्स कॉल्ड द आई। ये ह्यूमन आई काम करती है। सेम तरीके से कैमरा भी होता है। यहाँ पर हमारा कैमरा है, सपोज यहाँ पर लेंस लगा हुआ है, यहाँ सेम ऑब्जेक्ट है, तो वहाँ से रेज आती हैं, रेज टकराने के बाद दे गेट रिफ्लेक्टेड और अल्टीमेटली ये लेंस में जाती हैं। लेंस में जाने के बाद हमारे यहाँ पर सेंसर लगा होता है और ये यहाँ पर उसको प्रोजेक्ट कर देती हैं और ये सेंसर ही इसको कैप्चर करता है और आपको जेपीईजी या पीएनजी या रो फाइल के तरह आपको दे देता है। द सेम प्रोसेस. अब हम जो थोड़ा सा एक चीज़ समझते हैं कि अगर हम आइज़, जो हमारी ह्यूमन आइज़ होती हैं, कैसे काम करती हैं। आपने जो नोटिस की होगी कि अगर ज़्यादा अंधेरा होता है, if there is not that much light, तो काफ़ी टाइम लगता है समझने में, है ना। तो उसका मतलब क्या है, अगर सपोज़ कीजिए आप कहीं मार्केट में जा रहे हैं और सामने से एक गाड़ी आती है, रात का टाइम है और लाइट आंखों में पड़ती है, तो हम क्या करते हैं, हम आंखें की जो हमारी जो ये होती है उसको भींच लेते हैं ना, जो पलकें होती हैं उनको दबा देते हैं। सो दैट वाई, क्योंकि photography हमारी लाइट में ज़्यादा आती है, हम लोग थोड़ा आंखें बंद कर लेते हैं, तो ये हमारा इसको बोलते हैं अपर्चर। अपर्चर कैसे काम करता है इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी समझो आप कि आइज़ में कैसे काम किया जाता है। क्लियर है? अगर आप बिल्कुल आ, एक लाइट की तरफ देखते हैं तो हमारी आंखें अपने आप ही ऑटोमेटिकली जो हमारी जो लिड होती है आई लिड, वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाती है। क्यों? क्योंकि लाइट बहुत ज़्यादा आ रही है उसको कवर करने के लिए। क्लियर है? एक बार आपने चीज़ नोटिस भी की होगी कि मान लीजिए आप शाम को या रात को काम कर रहे हैं, लाइट चली जाती है, उसके बाद क्या होता है एकदम से अंधेरा हो जाता है, लेकिन अब देखते हैं शाम के टाइम कि कुछ देर बाद ऑटोमेटिकली आपको दिखना स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, हमारी आइज़ ने जो लिड थी उसकी इतनी क्लोज कर रखी थी, मान लीजिए उसको उसने मैनेज कर रखा था, लाइट बल्ब वॉज देयर, शाम का टाइम है, लाइट चली जाती है, तो क्या होता है कि लाइट तो है पर बहुत कम है, तो हमारी आइज़ क्या करती हैं, इस लिड को ओपन कर देती है काफ़ी देर के लिए, मतलब कुछ सेकंड लगते हैं, दस बारह सेकंड लगते हैं, इसको ऑटोमेटिकली लिड को ओपन कर देते हैं। फिर इसलिए हमारे शाम के टाइम भी कुछ हम लोग अंधेरे में भी देखना देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि सिंपल पॉइंट है, उसने हमारी आइज़ ने क्या किया, उसको लगा कि लाइट कम है, तो उसने लाइट को बढ़ाने के लिए अपना जो अपर्चर था, मतलब जो हम एक कैमरे की लैंग्वेज में बात करें, जो अपर्चर था या फिर जो उसकी आई लिड है, उसने जो ओपन स्पेस था वो खोल दिया। अब क्या हो रहा है, मान लीजिए जो पहले यहाँ पर इतनी लाइट जा रही थी दिस पार्ट, अभी उसने शटर ओपन कर दिया है तो काफ़ी सारी लाइट चली जाएगी।
इस चीज़ को बोला जाता है शटर, या उसको बोलते हैं अपर्चर। अभी हम सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन आप समझो, क्योंकि आई हमारे जैसा काम करती है ऐसे ही एग्जैक्टली कैमरा भी काम करता है। अगर मैं इसके बारे में बात करूं, सपोज कीजिए आप यहाँ पर लाइट आनी है, अगर मैंने इसको बहुत छोटा सा एरिया ओपन किया हुआ है, इसका मतलब क्या है, suppose this is very small area, इसका मतलब क्या है कि जो लाइट जाएगी वो मेरे सिर्फ इस वाले एरिया में ही जाएगी, लाइट कम जाएगी। क्लियर? लाइट कम जाएगी, इसका मतलब क्या है, आप चाहते हैं कि लाइट कम जाए, तो क्यों जाएगी, क्यों जा, क्यों चाहेंगे आप लाइट कम जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट है, उसको हम कम करना चाहते हैं। क्लियर है? अब मान लीजिए रात का टाइम है, शाम का टाइम है, लाइट वैसे भी कम है, तो आप क्या चाहेंगे कि लाइट ज़्यादा जानी चाहिए ना, क्योंकि ऑलरेडी मार्क जो एटमॉस्फेयर है या फिर जो इन्वायरमेंट में काफ़ी कम है, तो आप क्या करेंगे, इसको ऊपर कर देंगे, तो इससे क्या होगा, ये पूरा का पूरा इतने वाले स्पेस के अंदर लाइट चली जाएगी। तो ये तो क्लियर हो गया कि अगर हम, जैसे हमारी ह्यूमन आई काम करती हैं, अगर अपर्चर ज़्यादा खुला होगा तो लाइट ज़्यादा जाती है, और अगर कम खुला होगा तो लाइट कम जाएगी। क्लियर? एक चीज़ आती है इसके अंदर, आईएसओ भी चीज़ आती है, ये तो हमने डिस्कस करा अपर्चर के बारे में। दूसरा आता है इसके अंदर आईएसओ। आईएसओ का मतलब होता है कितनी सेंसिटिविटी है, आप कितना ज़्यादा सेंसिटिव हैं किसी भी चीज़ को लेके, ठीक है, उसको हम लोग फोटोग्राफ के थ्रू अच्छी तरह से देखेंगे। एक चीज़ और आती है शटर स्पीड। शटर स्पीड का मतलब क्या होता है, आप कौन सा फ्रेम कैप्चर करना चाहते हैं, कितनी देर के लिए करना चाहते हैं। मतलब क्या है, सपोज कीजिए कि यहाँ पर रेस लगी हुई है, एक एथलीट यहाँ पर है, ए है और बी है, इन दोनों, इन दोनों के बीच में बहुत कम सेकंड का फ़र्क होगा, maybe it can be micro nano second, कौन पास करेगा। तो अगर आप बोलेंगे कि हम तो आराम से देखेंगे, नहीं, आपको वो वाला ही टाइम फ्रेम चाहिए होता है। मतलब I will say अगर हम एक सेकंड की बात करें तो वन सेकंड का सिक्सटीन हंड्रेड समथिंग आपको टाइम चाहिए होगा, या one upon eight hundred something. क्यों? क्योंकि इतने टाइम के अंदर कोई थोड़ा सा बहुत आगे पीछे चला जाएगा, तो that's called the shutter, shutter speed. Clear है? इसको हम फोटोग्राफ के थ्रू देखेंगे कि शटर स्पीड कैसे काम करती है। चलो, तो एक बार पहले हम कैमरा देख लेते हैं कि कैमरा किस तरह से काम करता है। So this is the camera. Same चीज़ होती है बिल्कुल, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट यहाँ पर जाएगा, जाने के बाद यहाँ से उसकी इमेज जाती है, उसकी जो लाइट लाइट जाती है ये यहाँ पर पहुँचती है अंदर, और जो सेंसर लगा होता है इसके पीछे शटर है, इसके पीछे सेंसर लगा होता है, वहाँ पर उसको कैप्चर कर लिया जाता है। सिंपल तरीका है जैसे हमारी ह्यूमन आई काम करती है। इनके नाम क्या हैं वो आप देख लेना, नॉर्मली इतना सारा याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर एक लेंस होता है, लेंस के लिए पता होना ज़रूरी है। यहाँ पर आपका शटर होता है जो लाइट को अलाउड करता है, कितनी देर के लिए लाइट जानी चाहिए या नहीं जानी चाहिए। उसके पीछे सेंसर लगा होता है जो लाइट को कैप्चर करता है, आपकी इमेज प्रोसेस करता है। बाकी शटर रिलीज यहाँ से बटन होते हैं, आप क्लिक करते हैं तो शटर ऊपर नीचे होता है। फिर यहाँ पर फ्लैश के लिए लगाया जाता है। अगर आप फ्लैश को बोलते हैं इसको, यहाँ पर फ्लैश लग सकता है। यहाँ पर अगर बाई चांस लाइट कम है, फ्लैश का भी यूज़ करेंगे क्योंकि लाइट नहीं है। Photography का मतलब ही सारा लाइट के ऊपर है। व्यू फाइंडर होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि क्या आपको किल क्या दिखाई देगा, क्या चीज़ नहीं है, या battery pack and all this thing. अभी हम लोग इस पर जाकर फोकस नहीं कर रहे हैं। क्लियर है। अगर हम बात करें लेंसेज के बारे में तो इसको छोड़ देते हैं फिलहाल के लिए, ये हमारे इतना ज़रूरी नहीं है क्योंकि नेक्स्ट कभी बनाएंगे वीडियो डिटेल में, लेकिन बहुत इंट्रोडक्टरी है। तो वैसे एक देख लीजिए, फिश आई लेंसेज आते हैं, वाइड एंगल लेंसेज आते हैं, नॉर्मल लेंसेज आते हैं, जो हम जैसे हम लोग देखते हैं उसी को बोलते हैं। टेलीस्कोपिक लेंस आते हैं और टेलीफोटोज लेंस आते हैं। अगर आपको बड़ी चीज़ photography करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अब एक मान लीजिए आप टाइगर की photography करना चाहते हैं, आप उसके पास तो जाएंगे नहीं ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ऐसा लेंस चाहिए जो दूर से बैठे पर उसको फोकस कर सके। जैसे यहाँ पर है तो देखो जो ये वाले छोटे जो लेंसेज है, फिश आई लेंसेज हैं, लेकिन इसका कहीं ना कहीं आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। You will not get the best setting of anything, I S O, aperture and all this thing, कभी सेटिंग आपको बेस्ट नहीं मिलेगी, कहीं ना कहीं आपको चेंज करना पड़ेगा, कोई चीज़ आपको कॉम्पनसेट करनी पड़ेगी, कुछ आपको सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। जैसे आपको फिश आई के बारे में बात करते हैं तो आपको क्या होगा, बहुत बड़ा वाइड एंगल मिल जाएगा। देखो कितना बड़ा वाइड एंगल मिल गया यहाँ पर, लेकिन इसकी प्रॉब्लम क्या है, आप फोकस नहीं कर पाएंगे। मतलब किसी एक अगर चाहते हैं बहुत पास जाना पड़ेगा आपको, अगर आप चाहते हैं कि जूम इन भी हो जाए तो जूम इन नहीं होगा। जबकि आप यहाँ पर टेलीफोटो के अंदर देखो, यहाँ पर एक छोटा सा है और यहाँ पर इतना बड़ा जूम हो गया थ्री हंड्रेड एम एम के ऊपर। बट द प्रॉब्लम इज़ कि आपको जितना बड़ा एरिया मिल रहा था ना, अब उसको छोटा सा एरिया मिलेगा, ये वाला कैप्चर में यही मिलेगा। तो कहीं ना कहीं अपने को कंपनसेट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पर है आ, कि अगर फिश आई लेंसेज होती हैं, फिश आइज का मतलब बोला जाता है कि 180 डिग्री फिशेज जो होती हैं देख लेती हैं, तो अगर आप फोटो क्लिक करेंगे आपको पूरा का पूरा फ्रेम दिखाई देगा। जितने ही वाइड एंगल में जाते हैं तो आपको 100 डिग्री दिखाई देती है नॉर्मली, इस वाले पूरे के पूरे पार्ट तक दिखाई देगी। और जितने आप टेलीफोटो लेंस में जाएंगे तो आपको बहुत कम हो जाता है, three degree, four degree, six degree इस तरह से जाता है। तो आपको फोटो तो काफ़ी दूर की फ़ोटो क्लिक कर लेता है, लेकिन आता सिर्फ वही ऑब्जेक्ट है, मतलब जो फ्रेम है उसका साइज छोटा हो जाता है, उसका जो फ्रेम है इतना ज़्यादा नहीं आता है। क्लियर है। तो इसके बाद आ, कुछ चीज़ और देखते हैं, जैसे एक्सपोजर होता है। एक्सपोजर का मतलब क्या होता है, लाइट कितनी गई है। कुछ फोटोग्राफ ऐसी होती हैं कि थोड़ा अंधेरा रह जाता है तो उसको बोलते हैं अंडर एक्सपोज्ड। कुछ फोटोग्राफ के अंदर ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा लाइट आ गई है तो डिटेलिंग चली जाती है। और कुछ होती हैं करेक्ट फोटोग्राफ। एक्चुअली हमारा टारगेट यहाँ पर होना चाहिए, लेकिन डिपेंड करता है आप कौन सी photography करना चाहते हैं। कभी कभी इसकी भी ज़रूरत पड़ जाती है, कभी कभी इसकी भी ज़रूरत पड़ जाती है। क्लियर है। चलो अभी हम लोग देखते हैं कि photography जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, लेक्चर स्टार्ट करते हैं। एक्सपोजर का मतलब होता है कि फ़ोटो के अंदर लाइट कितनी आपको आनी चाहिए, आ रही है या कितनी आएगी, दैट्स कॉल्ड द एक्सपोजर.
तीन चीज़ होती हैं किसी भी Photography के अंदर, कितने भी वीडियो लेक्चर लगा लीजिए, कहीं भी आप डायरेक्टली फिजिकली आप जा सकते हैं उनके पास, कोई आपको इनसे अलग चीज़ नहीं बताएगा। These are the basic of anything. अगर आप Photography करना चाहते हैं आपको तीन चीज़ पता होनी चाहिए, shutter speed, aperture and ISO. इन तीनों चीज़ों के बारे में रटना नहीं है, सिर्फ आपको समझना है कि अच्छा यहाँ पर ऐसा होगा तो मेरी सेटिंग किस तरह से होनी चाहिए, मेरा अपर्चर कितना होना चाहिए, शटर स्पीड कितनी होनी चाहिए, और उसको आप अपने हिसाब से प्रैक्टिस करेंगे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, तो मैंने आपको वैसे ही बताया ये वीडियो लेक्चर शायद थोड़ा लंबा हो सकता है, मैं भी ट्राई करूँगा जल्दी ख़त्म करने की, but it can be forty minute और समथिंग, वन घंटा वन आवर भी हो सकता है। Let's see. देखो ये तीनों उसको बोलते हैं ट्रायंगल। इन ट्रायंगल के बीच में इनको एक दे दिया, शटर स्पीड एक तरफ होती है, आईएसओ एक तरफ होता है, अपर्चर या एफ स्टॉप बोलते हैं उसको एक तरफ होता है। यहाँ पर मतलब क्या है, इंटर रिलेटेड होते हैं। अगर आप कहीं पर भी शटर स्पीड को थोड़ा बहुत चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली आईएसओ या अपर्चर सेटिंग थोड़ी बहुत चेंज अपने आप ही होंगी। मतलब क्या है, अगर शटर स्पीड मान के चलते हैं मैं वन अपॉन एट्टी सेकेंड लेता हूँ, अभी हम बात करेंगे डिटेल में, लेकिन अभी समझो वन अपॉन एट्टी सेकेंड लेता हूँ तो, और अगर मैं लेता हूँ वन अपॉन टेन सेकेंड, तो यहाँ की सेटिंग और यहाँ की सेटिंग जो आएगी टोटली अलग आएगी। यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको इन कंपेंसेट करने के लिए ऊपर नीचे करना पड़ेगा अगर आप Photography चाहते हैं। तीन चीज़ों के लिए अगर हम अपर्चर के बारे में बोलते हैं, अब ऐसा बताएंगे ना, नहीं बताएंगे कि साइज़ उसका जो फ्रेम है बड़ा करो छोटा करो टेक्निकल लैंग्वेज के अंदर, तो we call it F upon twenty two, F upon sixteen, ऐसे ही होते हैं। एफ तक जाते हैं वन पॉइंट फोर जो वाइड एंगल लेंसेज होते हैं, एफ वन अपॉन फोर, ठीक है, उसको हम लोग F upon ten, F upon fifteen इस तरह से बताते हैं। शटर का मतलब होता है हम नॉर्मल लेते हैं वन सेकेंड के, वन सेकेंड के डिवाइड करके चलते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो सेंसर है, जो आपका शटर है, एक सेकंड के खुला रहे, मतलब एक सेकंड तक जितना कुछ भी लाइट आई है वो कैप्चर करे, तो उसको बोलेंगे shutter speed is equal to one second. लेकिन ये बहुत बड़ा होता है, वन सेकेंड का मतलब होता है, अगर उनको ह्यूमन आई के बारे में बात करूँ, ह्यूमन आई ये बोल, अकॉर्डिंग टू ह्यूमन आई, अगर वन सेकेंड में थ्री फ्रेम्स चेंज हो रहे हैं तो हमारी आई रिकॉग्नाइज कर लेती है। मतलब अगर एक फ़ैन है, मान लीजिए वो एक यहाँ मूव करना स्टार्ट करता है, तो आप जब पहला स्विच ऑन करते हैं तो बहुत कम काम को उसकी दिखाई देती है, इनकी जो लिड्स हैं ये दिखाई देती हैं, ये विंग्स दिखाई देते हैं, ठीक है। अगर वो एक सेकंड में तीन बार चेंज हो रहा है तो हमारी आई जो है वो रिकॉग्नाइज कर लेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन तीन से लेकर चार फ्रेम के बाद अगर ज़्यादा होता है तो हमें ये रिकॉग्नाइज नहीं करा जाता, हमारी आई रिकॉग्नाइज नहीं कर सकती है। हमें क्या दिखाई देता है, फिर इस तरह से घूमता हुआ दिखाई देता है। एक्चुअली वीडियो कुछ नहीं होता है, वीडियो का मतलब होता है कि बहुत सारे फ्रेम हैं और आपने एक साथ उनको चला दिया है।
क्लियर है? तो अगर आप एक सेकेंड, अगर हम बात करते हैं वन सेकेंड, तो उसका मतलब क्या है कि एक सेकेंड तक हमारा जो कैमरा है उसको देखेगा और उस देखने के बाद जितनी भी उसने लाइट कैप्चर करी होगी आपको दिखा देगा। क्लियर है? तो ये बात तो क्लियर है कि वन सेकेंड बहुत बड़ा टाइम पीरियड है। तो इसके अंदर अगर मान लीजिए कोई ट्री है या कोई प्लांट है या फिर लैंडस्केप है, तो वहाँ पर आप लगा सकते हैं वन सेकेंड। क्यों? क्योंकि मूव नहीं करने वाला है और जो भी है एक सेकेंड में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आपको मैच मैच हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए कि आप गाड़ी में जा रहे हैं, आपको गाड़ी की photography करनी है, अगर कोई स्पोर्ट्स चल रहा है, क्रिकेट का मैच चल रहा है, तो आपको देखना है कि उसने रन कैप करा है नहीं करा है, स्पीड है, रेस है, तो वहाँ पर आपको सेकंड मैटर कर जाते हैं। तो we will say that thing कि जो हमारा जो फ्रेम है तो हम कहेंगे वन अपॉन सिक्सटी सेकेंड में बोला जाता है कि सेकंड के साठवें पार्ट के अंदर we are capturing this thing. तो अब ये भी वन अपॉन वन थाउजेंड तक होता है, कुछ टू फाइव डबल जीरो तक जाते हैं। अगर आप स्पोर्ट्स Photography कर रहे हैं, आप वाटर के साथ प्ले कर रहे हैं, गन के साथ, या ऐसी चीज़ है कि जहाँ पर कोई सामान टूट रहा है, बहुत छोटे पार्ट के अंदर बैलून से प्ले कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको वन अपॉन फोर थाउजेंड तक भी जाना पड़ सकता है। क्लियर है? तो ये डिपेंड करता है। अब ये भी बात सही है कि वन अपॉन वन थाउजेंड जाएंगे या फिर वन, फ़र्क क्या होगा? अगर आप वन सेकेंड तक शटर ओपन रखेंगे, लाइट को आने देंगे तो ज़्यादा लाइट आएगी, यहाँ पर लाइट कम आएगी, है ना। अभी आईएसओ का मतलब होता है सेंसिटिविटी, कि हमारे कैमरे की सेंसिटिविटी कितनी होनी चाहिए और लाइट के लिए। अगर लाइट कम आ रही है तो फिर भी सेंसिटिव होगा, या ज़्यादा आ रही है तो उसके हिसाब से कैसे सेंसिटिव करना है उसको Photography, फोटोग्राफ्स के थ्रू हम लोग अभी समझेंगे। ठीक है, चलो देखो बहुत सिंपल तरीके से, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। अभी तक जो हमने देखा है उसको हम फोटोग्राफ के थ्रू देखते हैं, आपको बहुत सब कुछ आसानी से क्लियर हो जाएगा। शटर स्पीड का मतलब क्या होता है? जैसे मैंने बताया शटर स्पीड को हम लेके लेके चल सकते हैं वन अपॉइंट टेन सेकेंड, कि एक सेकेंड के दसवें पार्ट के अंदर मैं Photography क्लिक करूंगा। अब मुझे ये बताइए कि यहाँ पर गाड़ी जा रही है तो आप इसकी सेटिंग क्या होगी, वन अपॉइंट टेन सेकेंड लेकर चलते हैं, मतलब यह मान के चलते हैं one upon two half second के लिए ओपन की गई है, वन सेकेंड के लिए करते हैं, डिपेंड करता है लाइट कितनी है। तो एक सेकंड का मतलब क्या था कि एक सेकंड के अंदर जो ये वाली गाड़ी थी वो यहाँ से यहाँ पर चली गई और यहाँ से यहाँ पर चली गई। तो आपने क्या करा, एक लंबा टाइम के लिए शटर ओपन रखा जिसके अंदर उसकी एक्यूरेट फोटो इमेज नहीं है। कभी यहाँ पर उसने क्लिक करा, यहाँ पर करा, यहाँ पर करा, तीनों को मर्ज करके एक फोटो भेज दी उसने। सेम चीज़ गाड़ी के ऊपर, इस गाड़ी के ऊपर है, यहाँ पर है ना, ये सब गाड़ी यहाँ से हिली हुई आई है। लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे बाकी जो ये ऑब्जेक्ट है जो स्टेशनरी हैं वो बिल्कुल शार्प आए हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर आप कभी भी Photography कर रहे हैं, वहाँ पर मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं, तो आप शटर स्पीड को कम ही रखेंगे, वन सेकेंड अपॉन वन हंड्रेड के आसपास से ऊपर ही रखेंगे। जितनी ज़्यादा रखेंगे वन अपॉन थाउजेंड तक जाएंगे, उतनी आपकी शार्प इमेज आएगी। पर अगर आप शार्प इमेज क्लिक कर रहे हैं, आप जा तो सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पर लाइट मान लीजिए टेन यूनिट आई थी तो यहाँ पर वन यूनिट लाइट आएगी। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं आप लाइट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। ठीक है, अब आपको देखना है कि किन चीज़ों के थ्रू आप किसी दो चीज़ों को कम कॉम्प्रोमाइज़ कर कर एक चीज़ों के साथ उसको प्ले करते हैं। अब मान लीजिए कि यहाँ पर आप Photography करनी है, आपको ये बात क्लियर रेस लगी हुई है गाड़ी की, तो आप कुछ भी करेंगे, आप ये तो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते कि गाड़ी की एक्यूरेट इमेज नहीं आ रही है। कैसे पता करेंगे? अब बताओ इसमें कौन सी आगे निकली है गाड़ी, है ना, इसमें नहीं पता कर सकते, तो हमें बिल्कुल शटर स्पीड चाहिए उस चीज़ के लिए। तो यहाँ पर शटर स्पीड आपकी फिक्स हो गई कि मुझे वन थाउजेंड से ऊपर मुझे करनी, one thousand, one upon one thousand से नीचे नहीं जानी है, मतलब वन अपॉन नाइन हंड्रेड भी नहीं रखनी है। तो इसका मतलब क्या है कि ये तो फिक्स होगी। अब बाकी अपर्चर एंड I S O के साथ सेटिंग कर कर ऊपर नीचे कर कर आप उसको कंपोजिट करने की कोशिश करेंगे। क्लियर है? और फोटोग्राफ देखते हैं। यहाँ पर ये लेडी है, फोटोग्राफ क्लिक की है। यहाँ पर क्या हुआ, इसका मतलब क्या है कि लॉन्ग टर्म के लिए खोली गई है। यहाँ पर देखो ये तो बिल्कुल परफेक्ट आ गई मैडम, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये ह्यूमंस थे, ये चल रहे थे, तो एक सेकंड का टाइम लेकर चलते हैं, तो एक सेकंड के अंदर यहाँ से लेकर वहाँ चले गए मैडम, और जो ये भाई हैं ये यहाँ से लेकर इधर चले गए, तो ये ब्लर आ गया। लेकिन जो चीज़ स्टेशनरी है वो बोली ये Boston, it is in USA, तो I think it is the second biggest state in USA, Houston. Clear है? तो जो हार्ड जो शार्प इमेजेस हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, शटर स्पीड के साथ आप प्ले कर सकते हैं, बशर्ते वहाँ पर मूविंग ऑब्जेक्ट नहीं है। मूविंग ऑब्जेक्ट है तो आप एक लिमिट के बाद शटर स्पीड को नहीं गिरा सकते। ठीक है, तो आपको देखना पड़ेगा कि आपको मोशन को कैप्चर करना है या फिर टाइम को रोकना है। ठीक है, तो जैसे हमने बात की थी, शटर स्पीड वही होती है, वन सेकेंड है, one upon one thousand second है, तो आप देख सकते हैं। So shutter speed the length of time the shutter is open, जहाँ पर लाइट को कैप्चर करे कितनी देर के लिए करेगा, तो वो चीज़ बताई जाती है। अगर हम लोग फोटोग्राफ्स के बारे में देखते हैं, वन अपॉन टू सेकेंड, मतलब हाफ सेकेंड के लिए शटर स्पीड खोली गई है। अब अगर हाफ सेकेंड के लिए खोली गई है, इसका मतलब क्या है कि एक सेकेंड के आधे पार्ट के अंदर है ना, हाफ सेकेंड। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये सब हिली हुई आई हैं, क्यों? क्योंकि थोड़ा बहुत तो हिलेंगे ना एक सेकंड के कुछ पार्ट के अंदर। कुछ जो ज़्यादा मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं वो एकदम मूव करके चले गए यहाँ पर। यहाँ पर आपको देखो, यहाँ पर दिखाई दिए, लेकिन जो फ्लैग है या फिर जो बिल्डिंग जो स्टेशनरी है वो मूव नहीं कर रही हैं, वो काफ़ी शार्प आई हैं। यहाँ पर ज़्यादा हिली हुई आएंगी, पीछे की तरफ उतना ही मूवमेंट है, लेकिन कैमरे के साथ पर्सपेक्टिव यहाँ पर ज़्यादा बनेगा ना, पास में है, वहाँ पर कम बनता है। क्लियर है? अगर हम और फोटोग्राफ्स ले लेते हैं, इन फोटोग्राफ को देखो, ये 21 सेकेंड का है। तो अगर आप इसके अंदर देखेंगे तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट मूविंग करते हुए आए हैं, कई सारे जो ऑब्जेक्ट आए भी नहीं है। यहाँ पर देखो ये 21 सेकंड के लिए खोला गया है शटर, मतलब अराउंड समझ सकते हैं कि काफ़ी देर के लिए। तो यहाँ पर क्या है, सिर्फ वही ऑब्जेक्ट आए हैं जो खड़े हुए थे, कोई ज़्यादा वो नहीं आए हैं। यहाँ पर देखो जो सारे स्टेशनरीज हैं वो आए हुए हैं, बाकी जो मूविंग ऑब्जेक्ट थे वो सारे के सारे यहाँ से चले गए हैं। क्यों? 21 सेकंड के अंदर वो कहाँ पहुँचे कोई पता ही नहीं है किसी को। ठीक है, अगर मैं और Photography के बारे में बात करूं तो अगर आप देखेंगे ट्वेल्व सेकंड शटर स्पीड है और वन अपॉइंट ट्वेंटी सेकंड का शटर स्पीड है। यहाँ पर क्या हुआ, आपकी पूरी सूदिंग सी आ गई इमेज। क्यों? क्योंकि कभी लाइट यहाँ पर गई होगी, <clears throat> कभी वाटर यहाँ पर गया होगा, कहीं यहाँ पर गया होगा, तो ये काफ़ी स्टेबल आ गया। लेकिन वन अपॉइंट ट्वेंटी सेकेंड उस टाइम पर क्या रहा, उस छोटे टाइम फ्रेम के अंदर उसने ये कैप्चर कर लिया। यहाँ पर ऊपर गया होगा, ये नीचे की तरफ है, यहाँ पर वेव्स टाइप की है, तो इस तरह से फोटो डिफरेंसेस आते हैं। सेम से सेम चीज़ देखते हैं कि आप Photography कर रहे हैं किसी बीच साइड की, one upon twenty, one upon twenty five, मतलब एक सेकंड के एक सौ पच्चीसवें सेकंड में आप कैप्चर करना चाहते हैं, तो आपको क्या होगा, यहाँ वेव आते हुए दिखाई देंगे, आपको टेक्सचर दिखाई देगा ना यहाँ पर, क्योंकि उस सेकंड पर ये चीज़ ऐसा हो रहा था कि हमने वो कैप्चर कर लिया। लेकिन अगर मैं शटर स्पीड बढ़ा देता हूँ, मतलब उसको पंद्रह सेकंड कर देता हूँ, तो पंद्रह सेकंड के अंदर कहाँ पर क्या रहा, वेव्स आई चली गई, तो उसने सारा का सारा बैलेंस कर दिया। ठीक है, तो ऐसा शटर स्पीड हमारी काम करती है। रेस है, अब आप देखो one upon four, one upon four hundred second, तो यहाँ पर अगर थोड़ा बहुत भी सेकंड का फ़र्क होगा ना तो पता नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको क्या चाहिए कि सबसे ज़्यादा जो लाइन है किसने पहले पहुँचा, वो सबसे पहले लाइन है किसने किसने उसको वहाँ पर अचीव किया। तो इसके लिए हमें सेकंड करना जाना पड़ेगा, one upon four hundred, five hundred, ten thousand, one thousand, two hundred fifty something जा सकते हैं। और फोटोग्राफ का एग्जाम्पल देख लेते हैं। इन भाई साहब ने बोतल फोड़ दी किसी के ऊपर, तो अब यहाँ पर अगर मैं शटर स्पीड वन सेकेंड रखता हूँ, एक सेकंड के अंदर तो बोतल फोड़ दी, टूट गई, सर फूट गया, सब कुछ हो जाएगा, कुछ क्लिक होगा ही नहीं। लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी बहुत कम जाना पड़ेगा, one upon four hundred second, कि एक सेकंड के चार सौ वे पार्ट के अंदर हम चाहते हैं उसमें। तो यहाँ पर आपको ये वाले पार्ट पर वहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर ये दिखाई दे जाएंगे। यहाँ पर आपने देखा है, यहाँ पर जो ब्रेकिंग ग्लासेस हैं वो कैप्चर हो गई, दैट्स कॉल्ड वन अपॉन। तो अब ये थोड़ा आई थिंक क्लियर हो गया होगा। कुछ और फोटोग्राफ अगर है, अगर कोई रेस लगी हुई है one upon five hundred second, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर आप चाहते हैं स्टेबल फोटोग्राफ हो। अगर अभी देखो एक डॉग है, वो वाटर के साथ प्ले कर रहा है, तो उसने one upon four thousand second, मतलब एक सेकंड के चार हज़ारवें पार्ट के अंदर फोटो क्लिक की है। तो यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉपलेट भी आ गई है, क्यों? उस टाइम जो उस सेकंड पर ऐसा कुछ रहा होगा। अगर फायर क्रैकर्स होते हैं, फायर वर्क होता है दिवाली के टाइम, न्यू ईयर के टाइम पर, आप तीन सेकंड लगाते हैं तो उसके अंदर क्या होगा, तीन सेकंड का मतलब वो यहाँ पर जाएगा, जाने के बाद वो कैप्चर होगा, फिर यहाँ से निकलेगी, फिर इस तरह से ये सब चीज़ बाहर तीन चार सेकंड तक काम होता है, तो सारा का सारा उसने कैप्चर कर लिया। That's called firework photography. ये सेटिंग्स हैं। अब आपको ये तो इस सब सेटिंग आपको याद नहीं करनी, लेकिन ये चीज़ समझो कि अगर कोई चीज़ मूविंग ऑब्जेक्ट है, उसको आप चाहते हैं रुकी हुई, तो आपको अब एक प्यारी सी बच्ची है, ये प्ले कर रही है, तो one upon five hundred second में जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप कैप्चर करना चाहते हैं उसके splashes and all this thing.
ठीक है, यहाँ पर टेन सेकेंड का फोटोग्राफ लगाई है, मतलब यहाँ पर कोई मूविंग ऑब्जेक्ट है ही नहीं, आपको फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर क्या होगा कि अब आपने सेकंड टेन सेकंड लगा दिया, इसका मतलब क्या है कि लाइट ज़्यादा आ सकती है, यहाँ पर लाइट कम आएगी। अब लाइट कम आएगी तो बाकी दोनों को थोड़ा कंपनसेट करना पड़ेगा आपको। अभी हम बात करेंगे दोनों चीज़ों के ऊपर भी, इन तीनों का जो ग्रुप बनता है उसी को हम बोलते हैं Photography. तीन सेकंड के लिए, जैसे मैंने अपनी क्लास में बताया बच्चों को, कुछ मैंने फोटोग्राफ दिखाई थी ग्वालियर की थी, तो वहाँ पर लाइट के पीछे वाली ट्रेल आ जाती है, इसको बोलते हैं trailing photography, trail photography, T R A I trail photography, उसको बोल देना, यूज़ करना लाइट ट्रेल Photography. नेट पर सर्च करोगे तो बहुत सारी मिल जाएंगी। तो इसमें क्या होता है, तीन सेकंड का शटर लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि तीन सेकंड पहले गाड़ी यहाँ पर, तीन सेकंड के अंदर गाड़ी चली गई और उसकी जो रेड लाइट है वो ज़्यादा कैप्चर हो गई इसके अंदर, तो उसको बोलते हैं ट्रेल Photography. क्लियर है शटर स्पीड के बारे में। चलो अब एक नया टॉपिक देखते हैं, अपर्चर। जैसे हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि अगर ये ह्यूमन आई है तो यहाँ पर मान लीजिए जितना कम उसका अपर्चर खुला होगा उतनी कम लाइट की जाती है। हम लोग क्या करते हैं, जब ग्लेयर पड़ती है तो आंखों के सामने हम कैप पहनते हैं या हाथ रख लेते हैं। क्यों रख लेते हैं? क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा लाइट आ रही है, हमें बहुत छोटे से पार्ट के लिए चाहिए होती है। हम ना हाथ इसलिए तो रखते हैं कि लाइट कम जाए। सेम चीज़ काम करती है अपर्चर। अगर लाइट कम है, मतलब शाम का टाइम है, बहुत सुबह का टाइम है, अर्ली इन द मॉर्निंग है, रात का टाइम है, तो हमें अपर्चर बड़ा करना पड़ेगा। क्यों? अगर अपर्चर कम रखेंगे, ऑलरेडी मार्केट और ऑलरेडी लाइट कम है और आप वैसे भी अपर्चर कम कर देंगे तो लाइट और भी कम आएगी। जैसे आपका रूम है, मान लीजिए इट्स योर रूम, और आपका वहाँ पर लाइट वैसे नहीं पहुँचती और आपने विंडो भी बहुत छोटी सी लगा रखी है, तो उसमें प्रॉब्लम आप ही को होगी। अपर्चर इसको बोलते हैं। देखो, it's called about the amount of light let into the camera. कितनी लाइट कैमरे के अंदर जाएगी उसको बोलते हैं अपर्चर। तो अब वो डिपेंड करता है, इसके साथ ये भी होता है कि लाइट कम जाएगी ज़्यादा जाएगी, तो आप बोलेंगे सर अच्छा है ना लाइट ज़्यादा जाए, लेकिन लाइट ज़्यादा जाती है तो उसके साथ कॉम्पनसेट भी करना पड़ता है। ये भी चीज़ डिपेंड करती है कि आपकी Photography के अंदर कौन सी फोटोग्राफ, कितने ऑब्जेक्ट्स हैं। यहाँ पर क्या कॉटन बॉल है, यहाँ पर सिर्फ ये वाला ही ऑब्जेक्ट है, तो आप ये चीज़ देखिए, आपने यहाँ पर फोकस हो गया है लेकिन बाकी सब ब्लर हो गया है, है ना। यहाँ पर देखो ये पीछे सारा का सारा ब्लर है। तो आप किस तरह Photography चाहते हैं। अपर्चर का मतलब वही होता है, इसको बोला जाता है एफ अपॉन टू एट, इसको हम लोग इस तरह से बोलते हैं F one four, F one twenty eight और समथिंग, डिपेंड करता है। अगर F upon two point eight मतलब शटर काफ़ी सारा खुला होगा, ओपन स्पेस काफ़ी है, जितना आगे तरफ जाते जाएंगे तो शटर जो है इसका जो फ्रेम है, ये हमारी जो लाइटिंग है उतना छोटा होता चला जाएगा उसका अपर्चर, ठीक है। So amount of light let into the camera का आपको उसको एक सिंगल ऑब्जेक्ट है आपके इसमें, या फिर आप पूरा सीन को कैप्चर करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर लैंडस्केप है, आप ऐसा ना करेंगे कि मैं ये इस हिल को तो अच्छा कैप्चर करना चाहता हूँ, बाकी कैसे भी हो, वो हमारे लिए चीज़ अच्छी नहीं है। In a landscape we want to focus all the object, clear. So think of a window, the larger the window the more light get through and the room is brighter. इसको आप विंडो की तरह समझ सकते हैं कि विंडो का साइज़ बड़ा होगा तो जितना बड़ा साइज़ होगा उतनी ही बड़ा आपके ऊपर लाइट यहाँ पर आएगी।
क्लियर है? जैसे मैंने बात की थी, यहाँ शटर जो ट्रायंगल था, शटर स्पीड, आईएसओ और अपर्चर। सो अगर अपर्चर के बारे में बात करेंगे तो 1.4 मतलब क्या होगा कि यहाँ पर लाइट ज़्यादा आएगी, है ना, काफ़ी ओपन है, उल्टा चलता है इसके 1.4, और एफ अपॉन ट्वेंटी टू है, इसका मतलब क्या होगा कि वो छोटा सा ओपन होगा और ये सब भर चुका होगा, लाइक दिस थिंग दिस। अब कुछ फोटोग्राफ देखते हैं, डिफरेंस देखते हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई कि अगर आपको दिन का टाइम है, ब्राइट टाइम है, तो आप क्या ट्राई करेंगे, एफ वन एटीन तक जाएंगे, इलेवन तक, सिक्सटीन तक, एट तक, जो भी आपको अच्छा लगे जा सकते हैं। क्योंकि अगर आप मान लीजिए लाइट बहुत ज़्यादा है और आप पूरा अपर्चर खोल कर बैठे हुए हैं तो लाइट ज़्यादा चली जाएगी, ओवर एक्सपोज फोटो हो जाएगी। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें इन फोटोग्राफ के ऊपर, देखो F upon twenty two, F upon twenty two का मतलब क्या है, आपने बहुत कम खोला हुआ है ना लाइट जो, तो इसका लेकिन इसका फ़ायदा क्या होता है कि यहाँ पर इसने ये भी कैप्चर कर लिया, ये भी कैप्चर कर लिया, हर चीज़ के अंदर फोकस हो गया है एफ अपॉन ट्वेंटी टू पर। लेकिन अगर हम बात करें एफ अपॉन फोर पर जाते हैं तो लाइट ज़्यादा आएगी, वो तो ठीक है, लेकिन इसने क्या करा, सिर्फ इस वाले पार्ट पर ही फोकस करा है, इस वाले पार्ट पर ये सारा ब्लर हो गया है, ये सारा का सारा यहाँ से ब्लर चला गया है। तो आपको देखना पड़ेगा कि आप कौन सी photography करना चाहते हैं। और photography एग्जांपल देखते हैं, F upon two point eight, focus light ज़्यादा चली गई है, गुड, लाइट अच्छी है इसके अंदर, लेकिन फोकस कहाँ करा है उसने, सिर्फ इस ऑब्जेक्ट पर। और अगर मैं बात करूं आपसे F upon twenty two light कम जगह गई है, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं सारा का सारा फोकस में आ गया, पीछे जो भी चीज़ें सब फोकस में आ गई हैं। तो ये इस तरह से अपर्चर काम करता है। सेम चीज़ है, ये जो मैडम है इनको एफ वन एट किया है तो इसके अंदर फोकस कहाँ पर है, मैडम के ऊपर है, पूरा का पूरा ये वाला फोकस है, पीछे कुछ ब्लर है और इतना ब्लर नहीं है क्योंकि उसके बाद उसने F upon two point five कर दिया है, तो अब इन्हीं पूरा का पूरा फोकस मैडम के ऊपर है यहाँ तक, ये पीछे सारा का सारा ब्लर हो गया F on two point five. Clear, light ज़्यादा गई है वो वाली बात ठीक है आपकी, लेकिन जो फोकस है फिर ऑब्जेक्ट आपको देखना पड़ेगा। Normally I like to click this kind of the photography photographs, क्यों? क्योंकि इसके अंदर आपको जो आपका ऑब्जेक्ट होता है वो क्लियर हो जाता है कि आप किसको फोकस करना चाहते हैं। Normally I don't like landscape photography और, और सब चीज़ें, तो मेरा काम इसमें हो जाता है। अगर हम और एग्जांपल देखते हैं तो साथ साथ देख लेते हैं। F upon two point eight click करते हैं तो सिर्फ इस वाले पार्ट के अंदर फोकस गया है, ये सारा ब्लर हो गया है, पीछे जो बाइक खड़ी हुई है। लेकिन अगर एफ अपॉन सिक्सटीन जाते हैं तो आपको पूरा का पूरा फोकस शार्प हो गया है। क्लियर है?
और चीज़ है F one one point four, तो यहाँ पर जो ये आंटी जी हैं, यहाँ पर ये सारा ब्लर हो गया है, ये फोकस में आ गया है। F one four point five के अंदर ये फोकस में आया, ये ब्लर होने लगा है। एफ वन के अंदर काफ़ी कुछ आपको सब कुछ फोकस में आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं। लास्ट जो होती है, मतलब ऑफकोर्स लेक्चर तो काफ़ी बड़ा होने वाला है अभी, कुछ Photography मैं अपनी भी दिखाऊंगा कि मैंने कैसे की है, अगर मुझे टाइम लगा तो। I S O, I S O का मतलब होता है कि आपकी सेंसिटिविटी कितनी है, आप ज़्यादा सेंसिटिव हैं, मतलब आपकी जो आईज़ है वो ज़्यादा सेंसिटिव है, सेंसिटिव है या कम है। देखो इसका मतलब होता है सेंसिटिविटी टू लाइट, कि लाइट को देखकर आपका कैमरा कैसा रिएक्ट करता है। The higher the I S O number the quicker the sensor react to light, कि अगर आपने I S O की सेटिंग बढ़ा दी है, मतलब ज़्यादा आपने कर दिया है, सपोज थ्री टू डबल ज़ीरो कर दिया है, तो आपका सेंसर अब बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गया है, मतलब अब एकदम से लाइट पकड़ेगा, लाइट दिखाई देगी उसे हम कैप्चर कर लेगा, ठीक है। अब ये डिपेंड करता है I S O की आपको लाइट कितनी है। अगर मान लीजिए लाइट बहुत कम है तो आप चाहेंगे कि जो भी लाइट है उसके लिए हमारा जो कैमरा है एकदम से एक्टिव रहे, तो हम I S O setting बढ़ा देंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए डे टाइम के बारे में बात करते हैं और नाइट टाइम के बारे में बात करते हैं, डे टाइम के अंदर लाइट ऑलरेडी है तो हम चाहेंगे कि ठीक है लाइट इतनी ज़्यादा सेंसिटिविटी इतनी ज़्यादा ना हो चलेगा, तो वन हंड्रेड टू हंड्रेड तक जा सकते हैं। लेकिन रात का टाइम है तो आपको पता है कि लाइट वैसे भी कम है, जितनी भी अवेलेबल लाइट है it has to be the camera should capture it. तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी सेंसिटिविटी सिक्सटीन हंड्रेड बढ़ा देंगे और थ्री टू डबल ज़ीरो बढ़ा देंगे, डिपेंड करता है कितनी आप बढ़ाना चाहते हैं। तो लेकिन अब अगर आप कोई चीज़ का यहाँ बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं तो कॉम्पनसेट करना पड़ेगा आपको। हम देखते हैं कि I S O कम रखते हैं या ज़्यादा रखते हैं तो डिफरेंस क्या होता है Photography में, सिंपल। तो वो चीज़ आती है। पर जो अगर हम बात करते हैं I S O की, अगर I S O कम रखते हैं तो हमारी जो इमेज होती है शार्प आती है, क्रिस्टल क्लियर फोटोग्राफ आती है। अगर बड़ा कर देते हैं थ्री टू डबल ज़ीरो ले जाते हैं तो हमारी के अंदर नॉइसेज आना स्टार्ट हो जाती है या ग्रेन आना स्टार्ट हो जाते हैं, ग्रेन्स। अभी हम लोग देखते हैं, देखो ये जो फोटोग्राफ है ये I S O hundred पर फोटो क्लिक की गई है। मान लीजिए ये, अ, क्या है, these are the keys, bunch of keys. और अगर हम लोग I S O को बढ़ा देते हैं, वन हंड्रेड पर करें तो थोड़ी साफ फोटो है, बढ़ा देते हैं तो ये हो जाएगी three two double zero, I S O three two double zero करते ग्रेन्स आ गए, बहुत सारे ग्रेन्स आपने देखे यहाँ पर। तो कौन सी फोटोग्राफ अच्छी थी? Of course this photograph is better than the previous one. लेकिन यहाँ पर आप Photography कर सकते हैं, लेकिन मान लीजिए लाइट ही नहीं है तो आपको I S O बढ़ानी पड़ेगी। और Photography लेते हैं, यहाँ पर I S O one six double zero है, सोलह सौ चली गई है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ ग्रेन साइज यहाँ पर ना ग्रेन्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है।
अगर आईएसओ कम कर देंगे तो थोड़ी साफ़ हो गई, क्लियर हो गई। तो नॉर्मली जो फोटोग्राफर्स होते हैं वो ट्राई करते हैं आईएसओ कम ही रखी जाए, क्योंकि आईएसओ ज़्यादा होगी तो उसके अंदर ग्रेन्स आएंगे, फिर आपको एडिटिंग में प्रॉब्लम आएगी। तो लोग सोचते हैं कि चलो मैं बाकी ट्राइपॉड लगा कर या फिर फ्लैश यूज़ कर कर या लाइट ऑन कर कर मैं लाइट तो का वो तो कर लूँगा, उसको तो अवेलेबल करा दूंगा, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरी आईएसओ ज़्यादा जाए। आईएसओ ज़्यादा जाना इतना ख़राब भी नहीं है, डिपेंड करता है। अगर दोनों डिफरेंस देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। This a photograph by I S O one hundred और ये I S O six hundred hundred, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा ग्रेन्स हैं नॉर्मली। और फोटोग्राफ देखते हैं, ये I S O four hundred है तो लाइट काफ़ी अच्छी आई है यहाँ पर, है ना, सब कुछ क्रिस्टल क्लियर है, कुछ ग्रेन्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर मैं उसको टू ट्वेंटी थाउजेंड कर देता हूँ तो आप लाइट बहुत सेंसिटिव हो गई है, तो अब देखो ज़्यादा हर एक चीज़ पर फोकस में आ रहा है, लेकिन यहाँ पर ग्रेन्स भी आ गए हैं, ठीक है। अब देखो, अब बात ये क्वेश्चन आता है कि अच्छा सर ठीक है, ये तो क्लियर है कि ग्रेन अगर I S O हम ज़्यादा बढ़ाते हैं तो हमारी फ़ोटो में ग्रेन्स आएंगे, तो हम बढ़ाते क्यों हैं, कम रहने दो, ठीक है, हम कम रहने दे सकते हैं। लेकिन अब मानकर चलिए कि लाइट कम है तो आपने क्या करा, I S O सिर्फ हंड्रेड ही रखा। इसका मतलब क्या है कि अब आपको अपर्चर खोलना पड़ेगा। क्यों अपर्चर कैसे खोलेंगे, मतलब जो आपकी जो, आ, जो है, जो लाइट आप चाहते हैं कि जितनी भी लाइट है वो ज़्यादा जाए, ठीक है। अपर्चर बड़ा करेंगे, चलो अपर्चर बड़ा करेंगे तो पूरे फोकस, पूरे के पूरे जो फ्रेम है उन चीज़ों फोकस करने में दिक्कत आएगी, चलो आपने उसको मैनेज कर लिया। दूसरा क्या करेंगे कि अब आपको जो शटर स्पीड है वो आप वन अपॉन वन हंड्रेड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वन हंड्रेड करेंगे तो बहुत ज़्यादा लाइट नहीं आएगी कैमरे के अंदर। आप क्या करेंगे, वन सेकंड तक जाएंगे। अब वन सेकंड में क्या दिक्कत होगी कि अगर सब मूविंग ऑब्जेक्ट है तो उसको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये सारा का सारा मैथमेटिक्स है photography, इसमें कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। तीन फॉर्मूले होते हैं, तीनों को समझना होता है। अगर आप कुछ दिन प्रैक्टिस करेंगे, कुछ फोटो क्लिक करेंगे तो आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। इसमें कुछ और नहीं है। अगर देखो कुछ, हाँ, theories are very much important, कभी कभी होता है, हम बात करें कुछ थ्योरीज के बारे में भी आ, चाहिए होती हैं, लेकिन what I believe कि थ्योरी ऑफ डिज़ाइन को ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सा ऑब्जेक्ट दिखाना चाहते हैं। Photography जितनी ज़्यादा क्लिक करोगे तो आपको सेटिंग क्लियर हो जाएंगी। नॉर्मली आपका जो मोबाइल फ़ोन होता है, आज के डेट के अंदर अच्छे खासे कैमराज आने लगे हैं, उसके अंदर कोई जो नॉर्मल कैमरे की सेटिंग होती है उसमें ये सब अलाउड नहीं होता है, लेकिन आप कोई डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉयड पर, आप सर्च करेंगे प्रो के नाम से, प्रो कैमरा सेटिंग आपको मिल जाएगा। वहाँ पर आप I S O shutter speed कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो आप उसके साथ प्ले कर सकते हैं। और बाकी एक नॉर्मली आप डी एस एल आर चाहें तो खरीद सकते हैं, और डी एस एल आर के लिए कभी और बताएंगे कि सेटिंग कैसा होती है, लेकिन फिलहाल के लिए आपको समझना जरूरी है कि photography कैसा करते हैं। तीन कॉन्सेप्ट होते हैं, शटर स्पीड, अपर्चर और आईएसओ, इन तीनों के अंदर आपने समझ लिया कि काम कैसा होता है, ये काम कैसा करते हैं, एक को बढ़ाते हैं तो फ़ायदा क्या है और उसका नुकसान क्या है। आईएसओ बढ़ाते हैं तो आपकी लाइट ज़्यादा कैप्चर होगी लेकिन ग्रेन्स आ जाएंगे। शटर स्पीड को आप कम करते हैं, मतलब वन सेकंड तक जाते हैं तो लाइट ज़्यादा आएगी, लेकिन मूविंग ऑब्जेक्ट कई बार रिपीट हो जाएंगे। जब कम करते हैं वन अपॉइंट फोर थाउजेंड जाते हैं तो शार्प फोटोज आएंगी, लेकिन उसके अंदर लाइट कम आएगी, तो आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद जो बचा अपर्चर, अपर्चर के अंदर क्या है, जितना बड़ा आप अपर्चर करते हैं उतनी ज़्यादा लाइट अंदर जाएगी, लेकिन फोकस कम पर करेगा, ठीक है। तो आप इन तीनों के हिसाब से आपको लगता है, अगर मुझे मान लीजिए लैंडस्केप Photography करनी है, एक माउंटेन है, तो मुझे क्या मतलब है, तो मैं तो ट्राई क्या करूँगा, मैं आईएसओ को ट्राई करूँगा कि भाई हंड्रेड सौ पर जाए ना, Photography शार्प आनी चाहिए। लाइट के लिए मैं क्या करूँगा, आपको इसके अंदर मूविंग ऑब्जेक्ट नहीं है तो मैं क्या करूँगा, वन अपॉन इसको मे बी वन सेकेंड का लगा दूंगा मैं टाइम, टाइम ट्राईपॉड के ऊपर। ट्राईपॉड फिक्स है, लैंडस्केप फिक्स है, कितनी देर भी खुला रहे क्या दिक्कत है। मैंने एक एक घंटे तक की Photography की हुई है, मतलब एक घंटे तक मैंने शटर स्पीड खोल कर रखी हुई है, तो डिपेंड करता है। फिर हम बात करते हैं लाइट, और तीसरा आता है अपर्चर। अपर्चर में क्या करूँगा, एफ अपॉन फाइव फोर की ज़रूरत ही नहीं है मुझे, फोर करूँगा तो बड़ा फ्रेम खुलेगा, लेकिन मैं कम पे जा सकता हूँ, क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा पूरा लैंडस्केप Photography पूरा कवर हो, तो I can go for F one eight. तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, मैं यहाँ पर एक ट्राईपॉड लूँगा, ट्राईपॉड के अंदर यहाँ लगा दूंगा और मैं ट्राई करूँगा कोई मूविंग ऑब्जेक्ट ना हो। मतलब अगर विंड चल रही है तो मैं Photography नहीं कर सकता, पत्ते हिलेंगे, कोई आदमी जा रहे हैं तो वहाँ प्रॉब्लम आएगी। सो मैं ऐसा फ्रेम लूँगा कि जो स्टेशनरी हो, ना हिल रहा हो, ट्राईपॉड लगा दूंगा सो that कि एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड का फोटो मैं कैप्चर कर सकूँ और उसको आईएसओ में कम करूँगा तो मेरी फ़ोटो थोड़ी बेटर आएंगी। और देखते हैं तो मतलब क्या है कि each has to be compensated, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कहीं ना कंपनसेट करेंगे, आप शटर से कंपेयर करेंगे, कंपनसेट करेंगे, कुछ और करेंगे, आईएसओ से करेंगे, तो लाइटिंग मैटर करती है, लेंस मैटर करते हैं, कौन सा आप लेंस यूज़ कर रहे हैं, सब्जेक्ट मैटर करता है, आप किस चीज़ की Photography करना चाहते हैं और आपकी चॉइस क्या है। आपको ब्लैक एंड वाइट Photography करनी है, आपको चलती फिरती करनी है, कई सारी चीज़ें करनी है, तो आपके ऊपर ये डिपेंड करता है। क्लियर है? तो अगर हम तीनों की बात करें, शटर स्पीड है, अपर्चर है, आईएसओ है, कैसे काम करता है, सेम चीज़ है। तो अगर आप, अ, Photography करना चाहते हैं, अ, उसके अंदर शटर स्पीड आपने वन अपॉइंट हंड्रेड कर दी है, तो आपको ये सब चीज़ देखनी पड़ेगी। यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जाएंगे, क्या करना पड़ेगा, ठीक है। अगर कुछ मैं आपको थोड़े से एडिशनल फंड, मतलब कुछ और इन्फॉर्मेशन दूँ, यार ये कंपोजिशन के ऊपर होती है, लेकिन देखो हमारी Photography डिपेंड करती है हम कैसे करना चाहते हैं। There is no permanent strategy कि आपको ये Photography करनी है, ऐसा करनी है। आप ट्राई करेंगे तो आपको धीमे धीमे आइडियाज़ आ जाएंगे। बच्चे मुझे भेजते हैं, कुछ बच्चे बहुत बेसिक लेवल पर हैं, बट I appreciate कि उन्होंने कुछ ट्राई करने की कोशिश करी है। Photography करेंगे तो फ़ायदा हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अब मैं अपने बारे में बताता हूँ, मैं जहाँ पर भी ऑफिस में जॉब करता हूँ तो मुझे उनको पता चल जाता है कि this person also do photography, तो थोड़ा फ़ायदा होता है जॉब के अंदर। उनको पता होता है कि चलो ये मतलब साइट पर जाएगा तो Photography भी कर लेगा।
एक अलग बंदे को हायर नहीं करना है। तो आपके पास एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं, तो आपकी पर्सनल डेवलप होती है और अच्छा भी है, एक हॉबी जनरेट होती है। Photography करना और एक आर्किटेक्ट के लिए बहुत ज़रूरी है। आप कितना अच्छा मॉडल बना रहे हैं, कितनी अच्छी बिल्डिंग बना रहे हैं, जब तक उसको दिखाने वाला नहीं होगा तो कैसे बताओगे आप, क्लियर। तो एक रूल होता है, उसको बोलते हैं rule of thirds. Rule of third का मतलब क्या होता है, सिंपल, ये आपका नॉर्मल कैनवास साइज़ है जहाँ पर आप Photography, आपका कैमरे का साइज़ है, इमेज साइज़ है। तो हम कुछ नहीं करते हैं, इसको हम डिवाइड कर लेते हैं one upon third, one upon three, मतलब नाइन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। इसके अंदर क्या मतलब होता है कि देखो, एक साइकोलॉजी होती है, अगर हम कोई इमेज देखते हैं तो हमारी जो आईज़ होती हैं, एक पूरा फोटो देखिए तो उस फोटो से उस फ्रेम के अंदर कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जहाँ पर हमारी आईज सबसे ज़्यादा एक्टिव होती है। मतलब ये देखा गया है कि जहाँ पर ये इंटरसेक्ट करते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा हमारे आईज सेंसिटिव होती हैं, मतलब जो अटेंशन दी जाती है हमारी आई के थ्रू इन पॉइंट पर दी जाती है। तो अगर बाई चांस मुझे मान लीजिए फ्लावर का Photography करनी है, तो एक तरीका तो मेरे पास है, एक तरीका तो ये वाला है कि आई क्लिक दिस फोटोग्राफ। अगर रूल ऑफ थर्ड बनाऊंगा तो मुझे सब कुछ मिस कर दिया इसके अंदर। तो ये Photography स्टार्टिंग में अच्छी लगती है बच्चों को जब करते हैं, लेकिन आप देखेंगे तो ये इसको पसंद नहीं किया जाता है। दूसरी Photography हो सकती है कि मैं इसको इस तरह से ग्रिड में डिवाइड करता हूँ और मैं यहाँ पर इस तरह से रखता हूँ, तो ये वाली इस तरह की फ़ोटोग्राफ ज़्यादा पसंद की जाती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं रूल ऑफ थर्ड। आपका कोई भी ऑब्जेक्ट है उनको ट्राई करो, जहाँ पर इंटरसेक्ट करते हैं वहाँ पर रखने के लिए ट्राई करो, वहाँ पर रहें। जैसे यहाँ पर ऑब्जेक्ट आ गए हैं, अगर मुझे माउंटेन बनाना है, फिर ये बात तो होती है हॉरिजन्स की। अगर मान लीजिए इसको मैं थोड़ा सा डिलीट कर देता हूँ, अगर मान लीजिए कोई ये लैंडस्केप है इस तरह से, तो यहाँ पर क्या है, दिस अ हॉरिजन। तो इस हॉरिजन को बीच में मत लेकर आओ, या तो यहाँ पर ट्राई करो, मतलब अगर आप चाहते हैं तो आपकी जो माउंटेन को जिस तरह से होना चाहिए यहाँ पर है इस तरह से, तो ये Photography अच्छी लगती है रादर देन कि अगर आप इसको यहाँ पर लगा देंगे कुछ इस तरह से <clears throat> सेंटर में रखेंगे, मज़ा नहीं आएगा उसका। तो जो आपके ऑब्जेक्ट हैं ये आपके कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करने चाहिए इस वाले पार्ट के ऊपर यहाँ पर, और ये ये वाले पार्ट है ये यहाँ पर करने चाहिए यहाँ। ये हम दूसरा ले, ले सकते हैं। मान लीजिए आपके एक प्लांट को बनाना है, मान लीजिए यहाँ पर क्या है, एक प्लांट है। So rather than to making to placing over here, I will rather prefer कि ये यहाँ पर आ जाए और जो प्लेन है, जो हमारी जो लैंड है वो यहाँ पर आ जाए इस तरह से। ये Photography अच्छी होती है। रूल ऑफ थर्ड्स होते हैं, सर्च करना रूल ऑफ थर्ड्स, ठीक है, चेक करोगे नेट में मिल जाएगा।
कुछ चीज़ें होती हैं कि सिमेट्रिकल कुछ चीज़ें पसंद आती हैं, अगर आप कोई सिमेट्री बनाते हैं तो पसंद आती है, डिपेंड करता है क्या बनाते हैं। नॉर्मली सेंटर ओरिएंटेड फोटोज़, मतलब आपने जो मेन ऑब्जेक्ट है सेंटर में रख दिया है वो अच्छी नहीं होती है, उन फोटो को लोग पसंद नहीं करते हैं। हाँ, लेकिन कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ऐसा ही होता है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, हो सकता है कि दूसरा काम भी कर जाए, ठीक है। तो आप उस चीज़ को देख लेना। और कैसे रूल होते हैं, आ, कुछ प्रिन-, आ, कुछ रूल्स और भी होते हैं, जैसे, आ, गेस्टाल्ट प्रिंसिपल्स होते हैं, लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी क्या है, लॉ ऑफ सिमिलैरिटी क्या है, लॉ ऑफ सिमेट्री क्या बोलता है, लॉ ऑफ कंटिन्यूटी क्या है, लॉ ऑफ कॉमन फेड क्या है, लॉ ऑफ क्लोजर क्या है। तो यहाँ पर आप वीडियो को पोस्ट करके देख लेना, सेम चीज़ है। जो थ्योरी ऑफ डिज़ाइन क्लास लेते हैं उसके अंदर ये सब हम चीज़ें हमने डिस्कस की हुई हैं कि कहाँ पर होते हैं। तो इसीलिए थ्योरी ऑफ डिज़ाइन बच्चे पढ़ते तो हैं, लेकिन वो यही नहीं समझ में आता यूज़ कहाँ करना है। उसका यूज़ यहाँ पर है, आप यहाँ पर यूज़ करेंगे तो फ़ायदा आपको मिलेगा। क्लियर है। अगर, अगर मैं कुछ आपको photography दिखाऊं अपनी, तो मेरे पास ज़्यादा नहीं है, मैंने क्लास के लिए मैंने रखी थी, लेकिन थोड़ा आपको आइडिया लग जाएगा। तो मैंने इस फोटोग्राफ के अंदर ये चार मीनार की है, तो देख लेना कहाँ पर है चार मीनार, काफ़ी फेमस है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है NATA के लिए और आईआईटी में। तो यहाँ पर क्या है, मैंने रूल ऑफ थर्ड यूज़ किया है। हाँ, इतना परफेक्ट नहीं है क्योंकि इसको मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ। तो क्या गलत है इसकी photography के अंदर, ये मुझे पहले अच्छी लगती थी लेकिन अब मैं कमी निकाल पाता हूँ। यहाँ पर क्या है, देखो इस फोटोग्राफ के अंदर यहाँ वाला जो पार्ट है, ये बेटर होता है कि मैं थोड़ा सा ऊपर उठा देता है इसको, है ना, ये वाला पार्ट, और ये रादर देन कि ये थोड़ा सा यहाँ पर तो मैंने इंटरसेक्शन पर लेकर आ गया वाले पूरे ऑब्जेक्ट को, लेकिन जो ये ओरिजिन है ये थोड़ा ऊपर होता और थोड़ा बेटर लग सकता था, ठीक है। और फोटोग्राफ देखते हैं, और इसको थोड़ा सा हो जाओ भाई छोटा। हम्म। और ये ग्रीस की फ़ोटो है, एथेंस। तो ये photography मैंने क्लिक की थी, मुझे पहले अच्छी लगती थी लेकिन अब अच्छी बस इतनी पसंद नहीं आती है। क्यों? क्योंकि सेंटर ओरिएंटेड है, यहाँ पर मेन ऑब्जेक्ट इस चीज़ के ऊपर है और यही सेंटर में है, तो मेरा फोकस गया ही नहीं है। हाँ, अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूँ, लाइक इसकी अच्छी photography क्वालिटी निकाल के मैं इस तरह से करता हूँ तो ये थोड़ा बेटर लगेगा, इस तरह से, लाइक दिस। तो अब इसके अंदर थोड़ा इंटरेस्ट क्रिएट हो गया कि अच्छा यहाँ पर ये सब चीज़ें, या फिर मैं इसको ऐसे भी रखता हूँ तब भी चलेगा, डिपेंड करता है। रादर देन कि मैं इसको यहाँ प्लेस करता हूँ, ये फोटो इतनी इंटरेस्टिंग नहीं बन पा रही है। This was my page, actually काफ़ी टाइम पहले फेसबुक बनाया था मैंने, ससला बाय पिक्सल्स, फ्रेंच लैंग्वेज है, दिस इज़ लाइफ इसका मतलब होता है। खैर ये गोवा की फ़ोटो है, तो यहाँ पर थोड़ी कलर चेंज करने की कोशिश की है, सेटिंग चेंज करने की कोशिश की है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ये प्राग की है, चेक रिपब्लिक की कैपिटल प्राग है, पराहा बोलते हैं उनकी लोकल लैंग्वेज में। तो यहाँ पर भी फ़ोटो अच्छी है। अभी ये क्वालिटी की बात मत करना क्योंकि मैं नॉर्मली व्हाट्सएप इंस्टाग्राम से सेव कर लिए हैं, इतना टाइम नहीं था मेरे पास कि इनको मैं अच्छी क्वालिटी की दिखाता। बाकी ये एच डी क्वालिटी के अंदर है। ये फोटोग्राफ मैंने ललित कला अकेडमी में रखी थी and I forgot to tell you that I won national award in photography in 2013 from Lalit Kala Akademi. वो फोटोग्राफ मैंने अभी दिखाई नहीं है यहाँ पर, कभी दोबारा कोई मौका मिलेगा photography से डिस्कस करने का, then I will show you यहाँ पर। तो ये वाली photography के अंदर ठीक है, अच्छी फोटोग्राफ है, आई सपोज आपको पसंद आ रही होगी, लेकिन वही चीज़ होती है, ये थोड़ा सा ये स्पेस थोड़ा कम हो गया है, थोड़ा ज़्यादा होता ना ये वाला स्पेस तो ये थोड़ा बेटर लगता। एक चीज़ और होती है कुछ फोटोग्राफ के अंदर, देखो कोई भी photography को डिज़ाइन होता है दो तरह के पार्ट होते हैं, एक होता है पॉजिटिव स्पेस, एक होता है निगेटिव स्पेस। मतलब इस फोटोग्राफ के अंदर this is the positive space, ये वाला पार्ट, और ये बाकी ये सब निगेटिव स्पेस है। तो कहीं पर भी ऐसा ना हो जाए कि कोई पार्ट डोमिनेट नहीं करना चाहिए, मतलब आपके कंपोज होने चाहिए, बैलेंस होने चाहिए। बैलेंस का मतलब ये है कि जो आपकी कोई भी कंपोजिशन है, इमेज है, फोटो है, वो बैलेंस हो, पॉजिटिव स्पेस भी है, निगेटिव स्पेस भी, साथ साथ उसको बराबर कर रहा है। क्लियर? तो इसी का ध्यान रखना है। कुछ लोग क्या करते हैं, इतना सारा जैसा पीपीटी बनाते हैं प्रेजेंटेशन, बच्चे इतना सारा भर देते हैं उसके अंदर कि ये भी है वो भी है, सारी स्लाइड्स वगैरह भर दी हैं, तो उसमें क्या होता है, निगेटिव स्पेस आपने ख़त्म कर दिया, इसलिए आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं लग रही है। तो थोड़ा सा उसका ध्यान रखना ज़रूरी है। बाकी ये, ये मेरे ऑफिस की फ़ोटोग्राफ है इन माई नीदरलैंड्स। ऑफिस नहीं है, मतलब यहाँ से मैं ऑफिस के रोड जाती थी, यहाँ से मेरा ऑफिस का यहाँ पर था, तो ये रास्ते में पड़ता था इस साइड, तो यहाँ पर है। इस फोटोग्राफ के अंदर बाकी सब ठीक है, लेकिन जो ये लेक है ये थोड़ी सी इस तरह से जा रही है, सीधा नहीं है। अगर ये सीधी होती अच्छी रहती। यहाँ पर है बाकी सब सीधा है, देखो यहाँ पर है ना, इसके सब कुछ सीधा निकलता जा रहा है, बस इस लेक की वजह से थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, डिस्टॉर्टेड है, तो मैं ठीक करता ठीक हो जाती है। अब मुझे समझ में आती है कि मैंने कहाँ पर गलती की है फोटोग्राफ्स के अंदर। ये फोटोग्राफ मुझे थोड़ा अच्छी लगती है। आ, ये जैसलमेर की फ़ोटोग्राफ है, तो यहाँ पर पूरी बैलेंस्ड है, यहाँ पर एक मोमेंट है, रिदम देखने को मिलता है, यहाँ पर इधर से भी मोमेंट देखने को मिलता है, ऑब्जेक्ट इज ऑल्सो देयर, और यहाँ पर साफ है। ये मेरी पुरानी फोटोग्राफ्स है। देखो कोई ज़रूरी नहीं है रूल ऑफ थर्ड्स को फॉलो करना। अब जो ये वाली नालागढ़ फोर्ट है, ये है चंडीगढ़ से ओवर पड़ता है हिमाचल में। यहाँ पर क्या है कि कोई रूल ऑफ थर्ड नहीं फॉलो किया गया है, लेकिन यहाँ पर आप देखें फ्रेम डाल दिया गया है, ये वाला this is looking like a frame. और उसका फ़ायदा क्या हुआ है, ये सब के सब जो अंदर के जो चेयर्स हैं, ये हैं, ये सब मैनेज हो गए, ये सब अच्छे लग रहे हैं देखने के अंदर, ठीक है। तो ऐसा कोई रूल नहीं है, लेकिन हाँ कुछ हम फॉलो करते हैं तो फ़ायदा होता है। यहाँ पर सुखना लेक की फोटोग्राफ है, ये मोबाइल फ़ोन से की थी काफ़ी टाइम पहले, नॉर्मल है, कोई इसमें सेटिंग वाली चीज़ नहीं किया मैंने। ये मैंने बताया था लाइटिंग ट्रेल के बारे में बात करते हैं, तो ये ग्वालियर की फोटोग्राफ है। तो यहाँ पर ये लाइट गई है, इसका मतलब क्या है कि मैंने थर्टी सेकंड का फ्रेम रखा था यहाँ पर, तीस सेकंड आधा मिनट तक खुला हुआ था, तो ये गाड़ी तीस सेकंड तक कहाँ का मूव करी है वो सारा का सारा कैप्चर हो, गाड़ी नहीं हुई उनकी लाइट कैप्चर हुई है, ठीक है। इवन आप देखेंगे तो यहाँ पर लाइट गाड़ी का ये ऑटोज एंड ऑल दिस दिख जाएंगे आपको। यहाँ पर है तो सेम चीज़ रूल ऑफ थर्ड यहाँ फॉलो किया गया है, जो मेन ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर है, तो और यहाँ पर क्या है अलग है बिल्कुल, यहाँ पर इस तरह के फ्रेम्स हैं, यहाँ पर टोटली ओपन है। यहाँ पर ये ओरछा की फोटोग्राफ है, ये मुझे अच्छी लगती है, कलर के हिसाब से देख के बैलेंस है फोटोग्राफ, परफेक्ट सिमेट्री है इसके अंदर, यहाँ पर परफेक्ट सिमेट्री, ठीक है। बस परफेक्ट मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल परफेक्ट होगा, ऑफकोर्स थोड़ा बहुत चेंज होगा, इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि परफेक्ट सिमेट्री का कॉन्सेप्ट है ही नहीं नेचर के अंदर, कुछ ना कुछ तो गलत होगा ही होगा, अलग होगा, गलत नहीं कह सकते, अलग होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ह्यूमन बींग्स हैं, यहाँ पर खाली पड़ा हुआ है। ये हरमिंदर साहिब की है, दैट इज़ गोल्डन टेम्पल. ये क्वेश्चन शायद पूछा भी जा चुका है, गोल्डन टेम्पल का नाम क्या है, इसको बोलते हैं हरमिंदर साहिब। जितने भी गुरुद्वारे होते हैं उनको हम बोलते हैं गुरुद्वारा, पर हर गुरुद्वारे का नाम होता है। सो गोल्डन टेम्पल का दैट्स कॉल्ड गोल्डन टेम्पल, स्वर्ण मंदिर। ये कहाँ पर है? ये अमृतसर के अंदर है और इधर की तरफ है। ये तो मैंने फ़ोटो उनके अकाल तख्त की फ़ोटो क्लिक की। ये ताजमहल की फ़ोटो है, यहाँ पर आपको मोमेंट दिखाई देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर बर्ड कैप्चर हुई है और उसके बाद यहाँ पर एक फ्रेम दिखा है और यहाँ पर क्या निगेटिव स्पेस है और निगेटिव और पॉजिटिव को काफ़ी बैलेंस कर रहा है। आ, ये जो फोटोग्राफ है ये है बुलंद दरवाज़ा की, कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है बुलंद दरवाज़ा, तो पता कर लो बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर है, उसके बारे में पढ़ लेना एक बार। यहाँ पर क्या है, फोटोग्राफ शायद आपको अच्छी लग रही होगी लेकिन गलत है फोटो, ये टिल्टेड है, इसका जो फ्रेम जा रहा है ऊपर की तरफ जा रहा है। काफ़ी पहले photography की थी मैंने यहाँ पर इस तरह से, ऐसा नहीं होता है, सीधा होना चाहिए ना इस तरह से। बाकी मैंने उसको एडिट करा है, लेकिन मैंने आपको पुरानी फोटो दिखाई है जो मैंने गलत फोटो क्लिक की थी। ये ताजमहल की फोटोग्राफ है, इसके अंदर यूनिक बात यह है कि ताजमहल इसके अंदर कोई बंदा आपको नहीं दिखाई देगा, नहीं तो कोई बंदा photography क्लिक कर रहा है, कोई चिल्ला रहा है एक दूसरे के ऊपर, कोई उल्टी हरकतें करते हैं तो आपको पूरा फ्रेम ख़राब करते हैं। This a different story. यहाँ पर मेरी फ्रेंड I थी and she was from France, तो उसको दिखाना था मुझे ताजमहल, तो बाई चांस हम काफ़ी लेट पहुँचे और कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम सोचते हैं गलत हो गया पर अच्छा हो जाता है। So I request to that guard, तो उसने बोला कि आप जा सकते हो लेकिन इस प्लेटफॉर्म से आगे मत जाना, तो पूरा खाली करा दिया गया था, but we got this view. और नेक्स्ट दिन हमने बाकी ताजमहल को देखा तो ये फ़ोटो अच्छी आ गई। ये, ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है कि ये क्या है और इसके आर्किटेक्ट कौन है, बता दो कमेंट सेक्शन में यार, कुछ तो बताओगे तुम लोग भी, तो देख लेना यहाँ पर क्या चीज़ है। यहाँ पर आ, ये लोटस टेम्पल है, दिल्ली में है, इसके आर्किटेक्ट का नाम बताओ। यहाँ पर H D R photo click की गई है, एडिटिंग ऐसी नहीं है, एच डी आर है, इसको बोलते हैं हाई डायनेमिक रेंज। कई सारी तरह की Photography होती है, बहुत तरह की Photography होती है, astronomy photography, tele photography, macro photography, wild life photography, there are so many, architecture photography से सेम तरह से होती है एच डी आर Photography, कभी अलग बात करेंगे। ये ओ ये मेरे ऑफिस का टाइम पीरियड है, जहाँ पर आ, मैं यहाँ पर इस तरह से जाया करता था, ये वाली रोड थोड़ा आगे जाके, तो ये ऑटम का सीज़न है, जब पतझड़ का रीज़न, मतलब पतझड़ बोलते हैं अपने हिंदी लैंग्वेज में, ऑटम बोला जाता है, जब यहाँ पर जो जो ट्रीज़ होते हैं shed their trees, shed their leaves. This is from Germany. अगर आप लोगों ने थोड़ा हिस्ट्री पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि 1939 से लेकर 1945 ये पाँच छः साल जूइश लोगों के लिए काफ़ी बुरे रहे थे। अराउंड 6 करोड़ पीपल लोगों को जीनोसाइड किया गया बाय द हिटलर। तो बाद में एक मॉन्यूमेंट बनाया है जर्मनी बर्लिन के अंदर ही, टू शो this कि इनकी जो कब्रें हैं यहाँ पर पड़ी हुई हैं, ग्रेव्स पड़े हुए हैं। ये रियलिटी में नहीं है, बॉक्सेस बनाए गए हैं कॉन्क्रीट के, लेकिन टू जस्ट टू पोर्ट्रे और to just to show this thing. That's why I am always say कि हिस्ट्री इज सो इंटरेस्टिंग। अगर हिस्ट्री को हम लोग पढ़े ना डिटेल में जाके तो उससे मुझे लगता है कि उससे ज़्यादा कोई इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है according to me. Of course सबकी अलग अलग चॉइस होती है, लेकिन हिस्ट्री को हम लोग जैसा पढ़ते हैं ना, वो उसको उस तरह से नहीं पढ़ते हैं जैसा पढ़ना चाहिए। लोग सोचते हैं कि history is all about dates and wars, battles, ऐसा नहीं है। हिस्ट्री हम इसलिए पढ़ते हैं सो that कि हम लोग समझ सकें जो इवोल्यूशन हुआ है उसको हम लोग वहाँ से लेसन ले ले सकें। फॉर एग्जाम्पल अभी पेंडेमिक फैला हुआ है, 100 साल पहले ही पेंडेमिक फैला था, उस टाइम पर हमने कुछ सीखा, आज हम उसको इंप्लीमेंट करा, थोड़ा नुकसान कम हुआ। अगर अच्छी तरह से और इंप्लीमेंट करते, अच्छी तरह सीखते तो आज इतना नुकसान नहीं होता। इन फ्यूचर होगा तो दोबारा पेंडेमिक आई विश कि ना आए, लेकिन अगर आता है तो उस टाइम पर भी हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो history plays a very important role, क्योंकि हमारी जो लाइफ है ना वो बहुत कम है, 30, 40, 50, 60, 80, मैक्सिमम 100 ईयर्स होती है ह्यूमन की, और 100 ईयर्स का मतलब होता है वो किसी काम की नहीं है। 70 के बाद नॉर्मली प्रोडक्टिव ईयर नहीं माने जाते हैं, प्रोडक्टिव ईयर जो माने जाते हैं 60 साल तक या 64 साल मैक्सिमम माने जाते हैं बंदे के। तो पता कैसे चलेगा कि हमारे जो हमारी जो नॉलेज है वो कैसे एक जनरेशन दूसरे जनरेशन में जाती है, वो हिस्ट्री के थ्रू ही जाती है। ये सेप्ट की फोटोग्राफ है, क्वाइट बैलेंस्ड, अच्छी फोटोग्राफ है, कोई ऐसा आपको कुछ वो नहीं लगेगा, कलर कॉम्बिनेशन भी थोड़ा अच्छे यूज़ हुए हैं। बाकी आ, ये पेरिस की है, एफिल टावर की है। यहाँ पर दो फोटो क्लिक की गई थी, एक फ़ोटो क्लिक की गई थी फ्रेम की, इस एफिल टावर की, दूसरी Photography क्लिक की गई, दूसरी क्लिक की गई मून की, उसी टाइम पीरियड के अंदर, बाद में उसको जूम इन करके डाला गया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक्चुअली इतनी बड़ा फ्रेम आ ही नहीं सकता है इतने पास खड़े होकर एफिल टावर का। तो अगर आप देखेंगे तो ये तीन फोटो में क्लिक की गई है, इस तरह से फोटो तीन फोटो में क्लिक की गई है। एक फोटो ये वाला क्लिक किया गया है, दूसरा ये वाला किया गया है, तीसरा ये वाला किया गया है। इन तीनों को फिर लिंक कर दिया गया है सो that कि इतना बड़ा फोटो आ पाए इतने पास से, नहीं नॉर्मली नहीं आ सकता है, या तो वाइड एंगल लेंस हो। फिर ये ग्रीस की फ़ोटो है, रोइंस हैं। ये भी सेम फोटो क्लिक की गई है उसी तरह से। ये नॉर्मली एक ही फ्रेम में ली गई है, एक फ्रेम ये वाला गया और दूसरा फ्रेम ये वाला गया, दोनों को मर्ज कर दिया गया। आ, ये वेनिस की है, तो फोटो इतनी क्वालिटी मैंने नॉर्मली सेव ही कर ली थी डाउनलोड करके instagram से। तो ये ओरछा की है, सॉरी ग्वालियर की है फोटोग्राफ। यहाँ पर भी थोड़ी एडिटिंग की गई है। एडिटिंग मतलब इन द सेंस कि अभी मैं आपको अच्छा चलो देख कर बताओ कहाँ पर एडिटिंग हुई है। वीडियो को पॉज करो और बताओ कि कौन से पार्ट के अंदर मैंने एडिटिंग की है। देखते हैं आपकी कितनी ऑब्जर्वेशन है। इस पूरी फोटोग्राफ को देखो कौन से पार्ट के अंदर मैंने कुछ ही हटाई है, वहाँ पर लगाई है, तो आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा। देखते हैं, चलो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आई थिंक अपना वीडियो पॉज करके देख लिया होगा, इस वाले पार्ट के अंदर एडिटिंग की गई है। यहाँ पर क्या था, कुछ फालतू में कूड़ा करकट पड़ा हुआ था। I don't want to show this thing, तो मैंने यहाँ पर देखो इसलिए शार्प एजेस भी नहीं है, लेकिन मैंने इसको मर्ज कर दिया, मिला दिया फोटोशॉप में जाके, ठीक है। तो ये बड़ी प्यारी सी फोटोग्राफ है, आ, मतलब ऐसा जो आपको अच्छी नहीं लग रही होगी इतनी खास, आ, लेकिन क्या है, मैंने मोबाइल कैमरे से फ़ोटो क्लिक की थी। आ, मैं एक बार रानीखेत गया था अपने फ्रेंड के साथ, it is near in Nainital. तो बाई चांस वीकेंड में चले गए तो रूम नहीं मिले, तो बाकी यहाँ पर एक हवेली टाइप की थी, हमने इनसे बात करी एंड ही अलाउड अस कि आप वहाँ पर रात को स्टे कर सकते हैं। और इस बिल्डिंग के बारे में पता चला it was 98 years old building. अब तो आई थिंक 102 साल हो गए थे, but he want to demolish it. जो उसके ओनर हैं मुंबई रहते हैं, शेयर मार्केट में काम करते हैं, तो नॉर्मली साल में आते हैं कुछ 7 दिन 15 दिन एक महीने रुकने के लिए आते हैं, सिर्फ एक टाइम स्पेंड करने के लिए। लेकिन वो चाहते हैं इस बिल्डिंग को अब तोड़कर कुछ बनाना, बनाया जाए। आई रिक्वेस्ट देम कि यार इसको ख़राब मत करो, अगर आप इसको चाहते हो पैसे कमाना है कुछ करना, तो you can convert it as a hotel, आप एक बना दो। तो लोग ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो इस, इस तरह की बिल्डिंग्स में रहना पसंद करेंगे, एक आप निश टूरिज्म दे सकते हैं। But I have no idea कि अब तो क्या ही है, शायद हो सकता है कि का, आ, मैं एक साल से गया भी नहीं हूँ, तो अगर कभी जाऊँगा तो आई विल अगेन. बाकी ये दिन में तो काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन रात को उतनी डरावनी हो जाती है अगर आप अकेले हैं, एक दो दोस्तों के साथ हैं, क्योंकि पूरा हिली रीजन ऐसा सही होता है। नई जगह पर हम लोग थोड़ा सा कॉन्शियस हो जाते हैं। क्लियर है? So this was my photography. अभी ऐसा ज़्यादा photography दिखा नहीं पाया आपको मैं, लेकिन चलो कोई बात नहीं है, कभी बात करेंगे। कुछ अलग से रिक्वेस्ट आ रही है कि सर पोर्टफोलियो डिस्कस करो कि आपका पोर्टफोलियो किस तरह का था, आपने कॉलेज में कैसा काम किया है, तो लेट्स मेक अ वीडियो। आज मैं फ्री भी था तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसी वीडियो बना दी जाए सो दैट बाकी बच्चों को थोड़ा फ़ायदा हो करने के लिए। बाकी हमारी रेगुलर क्लासेस चल ही रही हैं, तो आप चाहें तो एनरोल कर सकते हैं। और वीडियो क्लासेस हैं हमारी रेगुलर चलती हैं। हमारा आपको कमिटमेंट पता ही है कि अगर हमने बोल दिया है तो we are going to complete syllabus. हमारी रेगुलर क्लासेस चलती हैं। वीडियो क्वालिटी एक बार आपकी डेमो डाल दिया है, आप देख सकते हैं, वो उससे ज़्यादा ही इंप्रूव क्वालिटी, क्योंकि पहली क्लास थी वो, तो उसके बाद धीमे धीमे सब कुछ इंप्रूव करता है, हम लोगों ने इंप्रूव किया है, तो आप उसको देख सकते हैं। खैर anyways thanks for joining me. और कुछ भी क्वेश्चन है photography की आप यहाँ बताइए। ये थोड़ा लेक्चर अलग था, सोचा आज कोई नया डिस्कस करते हैं, इसलिए मैंने कर दिया। खैर thanks for joining me, have a nice day, thank you.